आज हम स्कार्फ या कपड़े के जो एजेस है इसमें पीको करना सीखेंगे। तो इसके लिए आपको सेम thread लेना चाहिए और थिन thread यूज़ करना चाहिए, पर मैं थिक thread यूज़ करूँगी ताकि आपको इजीली समझ में आए और मैं अलग कलर यूज़ कर रही हूँ और जब आप करोगे तो सेम कलर इस्तेमाल करें। तो सबसे पहले ये जो फैब्रिक है इसे फोल्ड करना है आपको। जो फैब्रिक की एजेस है इसे फोल्ड करते हैं सबसे पहले, इस तरह से आपको फोल्ड करना है। और जितना हो सके इसे थिन फोल्ड करना है। मैं आपको एक्सप्लेन करने के लिए थिक रख रही हूँ। टू स्ट्रैंड्स लेने हैं, नॉट टाई करनी है और बॉर्डर के बैक साइड से इस तरह से निकालना है। सबसे पहले लॉक स्टिच लगानी है, वापस से वहीं पर needle को इंसर्ट करना है उसके करीब और इस तरह से एक लॉक स्टिच लगाएंगे। लॉक स्टिच लगाने के बाद अपना वर्क स्टार्ट करेंगे। डिस्टेंस मेंटेन करते हुए इस तरह से एज पे निकालेंगे और ये टू स्ट्रैंड्स को डिवाइड करेंगे। इसके सेंटर में से इस तरह से डालना है needle को और ये स्ट्रेट रखते हुए इसे पुल कर देना है और thread को एडजस्ट करते हुए प्रॉपर शेप देना है। तो इस तरह से लॉक स्टिच या पिको स्टिच बनाया जाता है। ये फर्स्ट स्टिच है। फिर से थोड़े से डिस्टेंस पे जाएंगे, needle को इंसर्ट करते हुए सेम रिपीट करते जाएंगे। टू में से सेंटर में से इस तरह से निकालेंगे और इस तरह से पुल कर देंगे। ये सेकेंड लॉक स्टिच। तो इसी तरह कंटिन्यू करेंगे। इसी तरह कंटिन्यू करते हुए पीको कर सकते हैं स्कार्फ के बॉर्डर पे या ड्रेस के एजेस पे।